नमस्कार दोस्तों, आपका एक बार फिर से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर। तो आज की शानदार वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं महिंद्रा की तरफ से आने वाला शानदार पाँच सौ पचासी DI सरपंच। सरपंच के नाम से आने वाला ट्रैक्टर 50 HP में एक दमदार ट्रैक्टर है। तो इसी ट्रैक्टर के बारे में आपको पूरी जानकारी देंगे, तो वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। सबसे पहले ट्रैक्टर के सामने की लुक की बात करते हैं तो सामने हमको यहाँ पे कंपनी फिटेड बम्पर मिल जाता है। उसके साथ हमको यहाँ पे नीचे भी ट्रैक्टर में वेट मिल जाता है। वहीं ट्रैक्टर का जो फ्रंट एक्सल है तो इस ट्रैक्टर में हमको यहाँ पर धनुष के आकार का सामने का एक्सल मिल जाता है। वहीं ट्रैक्टर में सामने का जो लुक है ट्रैक्टर का, महिंद्रा का डेलिकेटेड लुक इस ट्रैक्टर में मिल जाता है। सामने की तरफ एयर जालिया और सामने हमको यहाँ पे महिंद्रा की ब्रांडिंग भी मिल जाती है। वहीं साइड में बात करते हैं तो महिंद्रा पाँच सौ पचासी DI की बेचिंग के साथ हमको यहाँ पे पावर प्लस की बेचिंग भी मिल जाती है इस ट्रैक्टर में, और साथ में सरपंच की बेचिंग भी इस ट्रैक्टर में मिल जाती है। आगे खोलते हैं ट्रैक्टर का बोनट और आपको दिखाते हैं ट्रैक्टर का इंजन। बोनट खोलने के लिए हमको यहाँ पे ट्रैक्टर का साइलेंसर और एयर फिल्टर को निकालना होगा यहाँ से, और इसके बाद इसका बोनट खोलते हैं। सामने की ओर खुलने वाला सिंगल पीस बोनट हमको इस ट्रैक्टर में मिल जाता है। आगे दिखाते हैं ट्रैक्टर का इंजन। तो सबसे पहले महिंद्रा पाँच सौ पचासी DI के इंजन की बात करते हैं तो इस ट्रैक्टर में हमको दमदार चार सिलेंडर वाला फुल 50 HP का 2100 इंजन रेटेड आरपीएम पे वर्क करने वाला दमदार इंजन मिल जाता है। वहीं चार सिलेंडर के इंजन के साथ हमको यहाँ पे फ्यूल इनलाइन पंप बॉस का मिल जाता है, जो कि शानदार परफॉर्मेंस करने के लिए जाना जाता है। साथ में हमको यहाँ पे सिंगल डीजल फिल्टर भी इस ट्रैक्टर में मिल जाता है। आगे ट्रैक्टर की कूलिंग की बात करते हैं तो इस ट्रैक्टर में हमको यहाँ पे वाटर कूलिंग टाइप की कूलिंग टेक्नोलॉजी मिल जाती है। सामने की तरफ बड़ा रेडिएटर मिल जाता है। वाटर कूलिंग के साथ हमको यहाँ पे कूलेंट भी इस ट्रैक्टर में मिल जाता है। वहीं ट्रैक्टर का रेडिएटर काफ़ी बड़ा हमको यहाँ पे मिल जाता है। साथ में जो ट्रैक्टर का एयर फिल्टर है तो इस ट्रैक्टर में हमको pre cleaner with oil bath and paper filter tune combination के साथ में यहाँ पे एयर फिल्टर मिल जाता है। आगे ट्रैक्टर का अल्टरनेटर जो कि बारह वाट बयालीस ए का मिल जाता है। वहीं साथ में नीचे हमको यहाँ पे ट्रैक्टर की हाइड्रोलिक और यहाँ पे स्टीयरिंग पंप मोटर भी मिल जाती है, जो कि स्टीयरिंग की और हाइड्रोलिक की पावर को यहाँ से इनहेंस करती है। आगे बात करते हैं ट्रैक्टर में, तो जो ट्रैक्टर का रेडिएटर है उसमें पानी डालने के लिए हमको बार बार बोनट खोलने की आवश्यकता नहीं है, हम यहाँ से ट्रैक्टर के रेडिएटर में पानी डाल सकते हैं। वहीं ट्रैक्टर की बैटरी भी हमको साइड में सुरक्षित लगी मिल जाती है, जो कि यहाँ पे एक बॉक्स में सुरक्षित लगी हुई है। बारह वाट अट्ठासी एच की हमको यहाँ पे बैटरी मिल जाती है इस ट्रैक्टर में। आगे दमदार ट्रैक्टर में बात करते हैं ट्रैक्टर के ट्रांसमिशन की, तो सबसे पहले हम यहाँ पे ट्रैक्टर का जो चढ़ने के लिए एक फुट स्टेपर मिल जाता है मजबूत, जिसकी सहायता से ट्रैक्टर पे हम आसानी से चढ़ सकते हैं। वहीं ट्रैक्टर के अगर हम ट्रांसमिशन की बात करते हैं तो इस ट्रैक्टर में हमको पार्शियल कॉन्स्टेंट मैश और फुली कॉन्स्टेंट मैश दोनों टाइप के ट्रांसमिशन मिल जाते हैं और ट्रैक्टर की सीट भी हमको यहाँ पे फुली एडजस्टेबल मिल जाती है, जिसको हम अपनी आवश्यकता के अनुसार आगे पीछे एडजस्ट कर सकते हैं। साथ में ट्रैक्टर का प्लेटफॉर्म भी काफ़ी खुला हमको यहाँ पे मिल जाता है। आगे चढ़ते हैं ट्रैक्टर पे और देखते हैं ट्रैक्टर के लीवर पोजीशनिंग। तो सबसे पहले सीट के राइट साइड में हमको यहाँ पे ट्रैक्टर का मेन लीवर मिल जाता है, जिसमें हमको चार फॉरवर्ड और एक रिवर्स गियर मिल जाता है। और वहीं साथ में हमको यहाँ पे ट्रैक्टर का एडीडीसी कंट्रोल भी इस ट्रैक्टर में मिल जाता है, जिससे हम ट्रैक्टर के चलने वाले इक्विपमेंट को यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं। साथ में इस ट्रैक्टर में हमको हाइड्रोलिक लॉक भी इस ट्रैक्टर भी मिल जाता है। वहीं दूसरी तरफ बात करते हैं इस ट्रैक्टर में तो हमको यहाँ पे ट्रैक्टर का दूसरी तरफ हाई लो का लीवर मिल जाता है। इस प्रकार इस ट्रैक्टर में हमको आठ फॉरवर्ड और दो रिवर्स गियर मिल जाते हैं। वहीं साइड में हमको नीचे की तरफ ट्रैक्टर का पीटीओ लीवर मिल जाता है, जिसमें हमको रिवर्स और फॉरवर्ड के ऑप्शन भी इस ट्रैक्टर में मिल जाते हैं। mahindra sarpanch 585 DI में अगर हम क्लच की बात करते हैं तो इस ट्रैक्टर में हमको ड्यूअल क्लच मिल जाते हैं और वहीं जो ट्रैक्टर के ब्रेक है तो इस ट्रैक्टर में हमको ड्राई डिस्क ब्रेक और ऑयल इमर्स ब्रेक दोनों मिल जाते हैं। किसान अपनी आवश्यकता के अनुसार इसमें ब्रेक ले सकता है। वहीं साथ में हमको यहाँ पे ट्रैक्टर की फुटरेस्ट की पोजीशन भी मिल जाती है। आगे देखते हैं ट्रैक्टर का क्लस्टर। तो सबसे पहले यहाँ पे डिजिटल प्लस एनालॉग टाइप का हमको ट्रैक्टर का क्लस्टर मिल जाता है, जिसमें हम ट्रैक्टर का लाइव टेम्परेचर, यहाँ पे बैटरी, डीजल की पोजीशनिंग यहाँ से देख सकते हैं। वहीं ट्रैक्टर के स्टीयरिंग, इस ट्रैक्टर में हमको ड्यूअल एक्टिंग की पावर स्टीयरिंग मिल जाती है और वहीं स्टीयरिंग के नीचे ट्रैक्टर की हैंडरेस्ट हमको यहाँ पे मिल जाती है। साथ में ट्रैक्टर के लाइट हॉर्न को कंट्रोल करने के लिए हमको यहाँ पे साइड में लीवर मिल जाता है, जिसकी सहायता से हम लाइट हॉर्न इंडिकेटर वगैरह कंट्रोल कर सकते हैं। ट्रैक्टर के डीजल टैंक की बात करते हैं तो इस ट्रैक्टर में हमको छप्पन लीटर का बड़ा डीजल टैंक मिल जाता है। वहीं सीट के नीचे हमको यहाँ पे ट्रांसपोर्ट लॉक की सुविधा भी इस ट्रैक्टर में मिल जाती है। ट्रांसपोर्ट लॉक के साथ हमको इस ट्रैक्टर में डिफरेंशियल लॉक भी मिल जाता है। आगे बात करते हैं ट्रैक्टर में तो इस ट्रैक्टर में हमको एक चार्जिंग पॉइंट भी मिल जाता है, जहां हम अपने मोबाइल को चार्जिंग लगा सकते हैं और साथ में हमको मोबाइल होल्डर भी मिल जाता है, जहां पे मोबाइल को आसानी से रख सकते हैं। आगे दमदार ट्रैक्टर में हम बात करते हैं ट्रैक्टर के पीछे के भाग की और आपको दिखाते हैं ट्रैक्टर की हाइड्रोलिक कैपेसिटी और साथ में पीटीओ पावर के बारे में। सबसे पहले ट्रैक्टर की लिफ्टिंग कैपेसिटी की बात करते हैं तो इस ट्रैक्टर में हमको यहाँ पे 1650 केजी की लिफ्टिंग कैपेसिटी मिल जाती है ट्रैक्टर की। साथ में जो इसका हिच है वो भी हमको फुली एडजस्टेबल मिल जाता है, जिसको हमारे इंप्लीमेंट के हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। साथ में इसका जो थ्री पॉइंट लिंकेज है हमको डबल कैट वाला इनबिल्ट एक्सटर्नल चेक चेन के साथ यहाँ पे थ्री पॉइंट लिंकेज भी मिल जाता है, जिससे हम बड़े बड़े संयंत्र को बड़ी आसानी से इस ट्रैक्टर में चला सकते हैं। वहीं ट्रैक्टर में हमको टापलिंग होल्डर भी मिल जाता है, जिससे हमारी टापलिंग को हम सुरक्षित रख सकते हैं। साथ में यहाँ पे सीट के पीछे हमको बड़ा रिफ्लेक्टर मिल जाता है सेफ्टी के लिए, और इसके पीछे हमको यहाँ पे एक बॉटल होल्डर भी मिल जाता है, जिसमें हम हमारी बॉटल वगैरह रख सकते हैं। साथ में कंपनी ने हमको एक पॉइंट भी दिया है, जैसे जो ट्राली में इंडिकेटर वगैरह लगाने के लिए, पीछे थ्रेसिंग वगैरह में लाइट लगाने के लिए हम यहाँ से कनेक्शन कर सकते हैं। वहीं ट्रैक्टर के हैंड ब्रेक की बात करते हैं तो हमको यहाँ पे राइट साइड में नीचे की तरफ मिल जाता है, जिसको हम सीट पर बैठ के आसानी से यहाँ पे लगा सकते हैं। दमदार ट्रैक्टर में आगे बात करते हैं ट्रैक्टर के पीटीओ पावर के बारे में। तो महिंद्रा की तरफ से आने वाले 50 एचपी के इस ट्रैक्टर में हमको यहाँ पे 45.5 एचपी की दमदार पीटीओ पावर के साथ सिक्स स्पेलिंग वाला 540 चक्कर वाला दमदार पीटीओ यहाँ पे मिल जाता है। आगे बात करते हैं ट्रैक्टर में तो छोटे मोटे टूल रखने के लिए हमको यहाँ पे एक टूल बॉक्स भी मिल जाता है, जिसमें हम हमारे टूल रख सकते हैं। साथ में ट्रैक्टर में जो पीछे के टेल लैंप भी हमको यहाँ पे मिल जाते हैं। टेल लैंप के साथ हमको रात वगैरह में काम करने के लिए पीछे एक बड़ी हेलोजन लाइट भी इस ट्रैक्टर में मिल जाती है। दमदार ट्रैक्टर में आगे बात करते हैं ट्रैक्टर के टायर साइज की। तो सबसे पहले ट्रैक्टर के पीछे के टायर की बात करते हैं तो इस ट्रैक्टर में हमको यहाँ पे चौदह नौ अट्ठाईस के ट्रैक्टर के पीछे के टायर मिल जाते हैं। और वहीं ट्रैक्टर के आगे के टायर की बात करते हैं तो इस ट्रैक्टर में हमको छः सोलह के ट्रैक्टर के आगे के टायर मिल जाते हैं। साथ में जो ट्रैक्टर का ग्राउंड क्लियरेंस है तो इस ट्रैक्टर में हमको 370 mm का यहाँ पे ग्राउंड क्लियरेंस मिल जाता है। और ट्रैक्टर की ओवरऑल लंबाई की बात करते हैं तो इस ट्रैक्टर में हमको 3380 mm की ट्रैक्टर की लंबाई मिल जाती है। तो दोस्तों ये था महिंद्रा की तरफ से आने वाला mahindra sarpanch 585di, जिसके बारे में आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताइएगा। और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। वीडियो को अंत तक देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।